प्रिय विद्यार्थियों, मैं डॉक्टर इकबाल से आचार्य इतिहास विभाग, राजकीय महाविद्यालय झालावाड़। कल की वीडियो में हमने भारत में छेड़े गए असहयोग आंदोलन की बात की थी और उसके क्या कारण थे और क्या घटनाक्रम था इसका उल्लेख किया था। आज हम उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए चौरी चौरा कांड और अन्य हिंसात्मक घटनाओं और उनका असहयोग आंदोलन पर क्या प्रभाव पड़ा उसकी बात करेंगे। जैसा कि हम बताया था कि महात्मा गांधी ने सह विनय अवज्ञा आंदोलन छेड़ने के लिए कहा था और उनका कहना था कि अगर सरकार नागरिक स्वतंत्रता बहाल नहीं करेगी, राजनीतिक बंदियों को रिहा नहीं करेगी तो वह देशव्यापी सह विनय अवज्ञा आंदोलन छेड़ने को बाध्य हो जाएँगे। लेकिन सरकार पर इसका कोई असर नहीं हुआ तो गांधी ने मजबूर होकर सविनय अवज्ञा आंदोलन छेड़ने की घोषणा कर दी। यह आंदोलन बारदोली तालुका सूरत से शुरू होने वाला था। गांधी जी ने देश की जनता से अपील की कि वह पूरी तरह अनुशासित और शांत रहे, जिससे सारा ध्यान बारदोली पर ही केंद्रित किया जा सके, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। चौरी चौरा जो वर्तमान में गोरखपुर जिला उत्तर प्रदेश में स्थित है, उस कांड ने बारदोली में प्रस्तावित आंदोलन को छः साल के लिए रोक दिया। पाँच फरवरी 1922 को चौरी चौरा में कांग्रेस और खिलाफत के सदस्यों का एक जुलूस निकाल, निकला था। कुछ पुलिस वालों ने इनके साथ दुर्व्यवहार किया, जिसका नतीजा ये हुआ कि जुलूस में शामिल एक जत्थे ने पुलिस पर हमला बोल दिया। पुलिस ने प्रतिक्रिया में गोली चलाई। पुलिस के गोली चाल, चलाने से जुलूस में शामिल सारे लोग उत्तेजित हो गए और पुलिस पर हमला बोल दिया। सिपाही भागकर थाने में घुस गए तो भीड़ ने थाने में आग लगा दी। जो सिपाही भागने के प्रयास में बाहर आए, उन्हें भीड़ ने मार डाला और आग में फेंक दिया। तकरीबन 22 पुलिसकर्मी इस घटना में मारे गए। इस घटना की खबर मिलते ही गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को वापस लेने की घोषणा कर दी। उन्होंने कांग्रेस कार्यकारिणी से इस फैसले को स्वीकृति देने की अपील भी की। 12 फरवरी 1922 को असहयोग आंदोलन समाप्त हो गया। यानी इस घटना ने, चौरी चौरा की घटना ने राष्ट्रीय आंदोलन की दिशा को ही बदल दिया। महात्मा जी को इससे बड़ी निराशा हुई थी और उनका, उन्होंने निर्णय किया कि ऐसी हिंसक मनोवृत्ति के रहते हुए असहयोग आंदोलन नहीं छेड़ा जा सकता। कांग्रेस ने भी इसका पूरा समर्थन किया और इस प्रकार आंदोलन स्थगित कर दिया गया। गांधी जी ने अब रचनात्मक कार्य करने का निर्णय लिया, जिसके अंतर्गत एक करोड़ सदस्य बनाना, चरखे तथा स्वदेशी वस्तुओं का प्रचार किया जाना, अस्पृश्यता निवारण, सांप्रदायिक एकता, राष्ट्रीय पाठशालाओं का गठन और पारस्परिक झगड़ों का निपटारा करने के लिए ग्रामों और नगरों में पंचायतों के निर्माण की योजना तैयार की गई। अब हम बात करेंगे कि असहयोग आंदोलन का जो स्थगन किया गया था उस पर क्या प्रतिक्रिया रही। तो गांधी के इस निर्णय ने एक विवाद खड़ा कर दिया, एक ऐसा विवाद जिस पर आज भी संगोष्ठियों, सम्मेलनों में बहस होती है। इतिहास की किताबों में बहुत कुछ लिखा गया है और आज भी लिखा जा रहा है।
महात्मा गांधी द्वारा इस आंदोलन को आकस्मिक रूप से रोक देना देश के नेताओं और जनता को अच्छा नहीं लगा। श्री मोतीलाल नेहरू व लाला लाजपत राय ने, जो कि उस समय जेल में बंद थे, पत्र लिखकर इसकी निंदा की और कहा कि किसी एक स्थान के पाप के लिए समस्त देश को दंड देना कहाँ तक उचित है। सुभाष चंद्र बोस ने सामान्य भावना व्यक्त करते हुए कहा कि उस समय जबकि जनता का उत्साह चरम सीमा पर था, मैदान छोड़ देने का आदेश देना राष्ट्रीय दुर्भाग्य से कुछ कम नहीं था। आंदोलन के स्थगन ने जनता में असंतोष और निराशा की लहर फैला दी। आंदोलन अपने उद्देश्य एक वर्ष के भीतर स्वराज को प्राप्त करने में असफल रहा। श्री के के दत्त ने लिखा है कि जन आंदोलन स्थगित होने से विफलता की भावना हो गई, आगे इसका हिंदू मुस्लिम संबंधों पर भी बुरा प्रभाव पड़ा और उन्हें एक साथ लाने के लिए कोई सामान्य कार्यक्रम नहीं था। 1923 में कई सांप्रदायिक दंगे हुए तथा समय समय पर ठहर ठहर कर भारतीय राजनीतिक जीवन की करीब करीब नियमित विशेषता बन बैठे। इसी संबंध में श्री पोलक ने लिखा है कि इसके बाद वे कांग्रेस से खिंचते चले गए, यानी मुसलमान कांग्रेस से अलग होते चले गए तथा एक बार फिर उस विश्वास तथा बंधुत्व की प्रतिष्ठा करना असंभव हो गया जो उस अल्पकाल में इन दोनों जातियों यानी समुदायों के बीच देखी गई थी। चौरी चौरा कांड के अलावा अन्य घटनाओं ने भी गांधी जी के निर्णय को प्रभावित किया। जैसा कि श्री जवाहरलाल नेहरू लिखते हैं कि आंदोलन न केवल चौरी चौरा घटना के कारण स्थगित किया गया, वरन वास्तविकता यह थी कि यद्यपि बाहर से हमारा आंदोलन बड़ा शक्तिशाली दिखाई देता था और वह बड़ी प्रगति कर रहा था, किंतु आंदोलन के अंदर से छिन अंदर आंदोलन जो है अंदर से छिन भिन हो रहा था। यदि उसे स्थगित नहीं किया जाता तो शासन द्वारा खूनी पद्धति से आंदोलन का अंत कर दिया जाता और आतंक का ऐसा राज स्थापित हो जाता जो जनता के उत्साह को ही समाप्त कर देता। यानी बहुत सारी चीज़ें इस आंदोलन के जो है स्थगित होने के संदर्भ में कही गई। अब हम बात करेंगे कि असहयोग आंदोलन का महत्व क्या है, क्या परिणाम है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के इतिहास में असहयोग आंदोलन की क्या भूमिका रही। तो विद्यार्थियों, असहयोग आंदोलन भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में एक मील का पत्थर साबित हुआ और इसके बहुत महत्वपूर्ण और प्रभावशाली परिणाम दिखाई दिए, जिसका संक्षिप्त विवरण निम्न प्रकार है। सबसे पहले तो ये कि ये जनसाधारण का आंदोलन बन गया। प्रथम असहयोग आंदोलन की सबसे बड़ी उपलब्धि यह थी कि इसने राष्ट्रीय आंदोलन को जन आंदोलन बना दिया। असहयोग आंदोलन के महत्व के संबंध में कूपलैंड लिखते हैं कि उन्होंने, यानी गांधी जी ने वह काम किया जो तिलक भी नहीं कर सके थे। उन्होंने राष्ट्रीय आंदोलन को क्रांतिकारी आंदोलन में बदल दिया। उन्होंने आज़ादी के लक्ष्य की ओर बढ़ना सिखाया। सरकार के ऊपर वैधानिक दबाव डालकर नहीं, वाद विवाद तथा समझौते के द्वारा नहीं, अपितु शक्ति के द्वारा। शक्ति भी किसकी? अहिंसा की। उन्होंने राष्ट्रीय आंदोलन को क्रांतिकारी नहीं, जनप्रिय भी बनाया। अभी तक वह नगरों के बुद्धिजीवी वर्ग तक ही सीमित था, अब वह गांवों की जनता तक पहुँच गया।
दूसरा परिणाम निकला अपार सहन शक्ति का परिचय देशवासियों के द्वारा दिया जाना। देशवासियों ने सरकारी दमन का सामना उत्साह व साहस के साथ किया। और तीसरा परिणाम महत्वपूर्ण निकला वो था प्रेरणादायक स्मृति। यद्यपि ये आंदोलन जैसा कि हमने कहा अल्पकालीन रहा, अचानक इसको स्थगित कर दिया गया और एक तरीके से ये असफल भी रहा, लेकिन इसके बावजूद इसकी महानता की याद ने लोगों को और भी महान आंदोलन चलाने की प्रेरणा दी, जो आगे चलकर सविनय अवज्ञा आंदोलन और भारत छोड़ो आंदोलन में दिखाई दी। इसके अलावा इसने आम लोगों में, भारतीयों में नई आशा तथा नए विश्वास का उद्भव भी किया और उनमें एक नए विश्वास का संचार हुआ कि हमें आज़ादी मिल सकती है। एक परिणाम ये भी था कि कांग्रेस ने रचनात्मक कार्यक्रम को अपनाया, जैसे खादी, चरखा, राष्ट्रीय शिक्षा, स्वदेशी आदि। इससे भी देश को भारी लाभ हुआ, कुटीर उद्योग धंधों को प्रोत्साहन मिला। साथ ही शिक्षण संस्थाओं का बहिष्कार, सरकारी शिक्षण संस्थाओं का बहिष्कार किया गया था, तो राष्ट्रीय शिक्षण संस्थाओं की स्थापना भी की गई और इन शिक्षण संस्थाओं में बड़ी संख्या में देशभक्त उत्पन्न होने लगे, जिससे कांग्रेस को लंबे समय, लंबे स्वतंत्रता संघर्ष में कार्यकर्ताओं की कमी अनुभव नहीं हुई। एक महत्वपूर्ण परिणाम था इसका, कांग्रेस एक क्रांतिकारी संस्था में परिवर्तित हो गई। श्री सुभाष चंद्र बोस इस संदर्भ में लिखते हैं इसकी सफलताओं के बारे में कि 1921 के वर्ष ने निसंदेह एक सुव्यवस्थित दलीय संगठन प्रदान किया। इसके पूर्व कांग्रेस एक वैधानिक दल और मुख्यतया बात करने वाली संस्था थी। महात्मा जी ने इसे नया विधान दिया और देशव्यापी बनाया। उन्होंने इसे क्रांतिकारी संगठन के रूप में भी परिवर्तित कर दिया। देश के एक कोने से दूसरे कोने तक समान नारे लगाए जाने लगे। एक जैसी नीति और विचारधारा हर जगह दिखाई देने लगी। अंग्रेजी भाषा का महत्व कम होता रहा और कांग्रेस ने हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में स्वीकार कर लिया। खादी अब कांग्रेसियों की नियमित पोशाक बन गई। बस इसके अलावा आधुनिक राजनीतिक का ज्ञान भी लोगों को इस आंदोलन ने कराया। असहयोग आंदोलन की सबसे बड़ी सफलता यह रही कि उसने जनता को आधुनिक राजनीति से परिचित कराया, आज़ादी की भूख जगाई। यह पहला अवसर था जब राष्ट्रीयता ने गांवों, कस्बों, स्कूलों सबको अपने प्रभाव में ले लिया। साथ ही एक और परिणाम था कि मुसलमानों की भागीदारी असहयोग आंदोलन की एक बड़ी उपलब्धि थी। मुसलमानों की भागीदारी ने ही इस आंदोलन को जन आंदोलन का स्वरूप प्रदान किया। कुछ क्षेत्रों में तो गिरफ्तार लोगों में दो तिहाई मुस्लिम थे। एक महत्वपूर्ण परिणाम यह भी था कि भविष्य में होने वाले जन आंदोलनों के लिए पृष्ठभूमि तैयार हो गई। असहयोग आंदोलन ने भविष्य में होने वाले आंदोलनों की नींव रखी। इससे जनता तथा कांग्रेस को राजनीतिक शिक्षा और अनुभव प्राप्त हुआ। माइकल ब्रॉकर का कहना है कि यद्यपि असहयोग आंदोलन स्थगित हो गया, किंतु लोग इसकी महानता की याद को भूल नहीं सके और कुछ ही समय बाद इस स्मृति ने राष्ट्र को एक व्यापक तथा गंभीर आंदोलन चलाने की प्रेरणा दी।
असहयोग आंदोलन ने पूर्ण स्वराज्य का संदेश भी दिया। लोकमान्य तिलक ने स्वराज आंदोलन का प्रारंभ किया था, जिसका तात्पर्य था भारत के लिए ब्रिटिश साम्राज्य के अंतर्गत रहते हुए पूर्ण स्वशासन। और इसके लिए उन्होंने घोषणा की थी, स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और उसे हम लेकर रहेंगे। गांधी जी ने जब राष्ट्रीय आंदोलन का नेतृत्व संभाला, तब उन्होंने तिलक के स्वराज्य को विस्तृत रूप विस्तृत रूप दिया और स्पष्ट कहा कि यदि संभव हो तो हो सके तो ब्रिटिश साम्राज्य के अंतर्गत और यदि आवश्यक हो तो उससे बाहर स्वराज्य का संदेश घर घर तक पहुँचा दिया जाए। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि असहयोग आंदोलन के परिणाम काफ़ी महत्वपूर्ण रहे भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में और असहयोग आंदोलन वस्तुतः इससे हमारा राष्ट्रीय मुक्ति संग्राम एक कदम और आगे बढ़ गया। भारत में संगठित एकता की भावना का विकास हुआ। इसके अलावा कांग्रेस के उद्देश्य में भी एक महत्वपूर्ण परिवर्तन हुआ। वह सक्रिय आंदोलन को अपना एक कार्यक्रम समझने लगी। ये सब आंदोलन के महत्वपूर्ण पहलू हैं। प्रोफेसर बिपिन चंद लिखते हैं कि इसी आंदोलन ने देश की जनता को पहली बार इकट्ठा किया। अब भारत, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पर कोई आरोप नहीं लगा सकता था कि वह कुछ मुट्ठी भर लोगों का प्रतिनिधित्व करती है। अब इसके साथ किसान, मजदूर, व्यापारी, दस्तकार, व्यवसायी, कर्मचारी, पुरुष, महिलाएँ, बच्चे, बूढ़े सभी लोग थे। पूरे देश में कहीं कोई ऐसी जगह नहीं थी जहाँ इस आंदोलन का असर न पड़ा हो। तो इस प्रकार विद्यार्थियों, आपने देखा कि असहयोग आंदोलन एक व्यापक उद्देश्य को लेकर शुरू हुआ था और आंदोलन अपने लक्ष्य को पा नहीं सका, असफल रहा, लेकिन इसके बावजूद ये आंदोलन जो है काफ़ी महत्वपूर्ण साबित हुआ हमारे राष्ट्रीय आंदोलन में और उसने भविष्य के आंदोलनों के लिए नींव तैयार की, कांग्रेस की भूमिका को परिवर्तन किया, उसके स्वरूप में परिवर्तन किया और आम लोगों में सरकारी दमन के भय को समाप्त कर दिया। आशा करती हूँ कि असहयोग आंदोलन की जो भूमिका हमारे स्वतंत्रता आंदोलन में है, आप उससे भली भांति परिचित होंगे और अगर आपके कोई सुझाव है तो सादर आमंत्रित है। धन्यवाद।